नमस्कार दोस्तों, career sanedo YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। अगर आप एजुकेशनल और करियर से रिलेटेड वीडियोस रेगुलर देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को प्रेस कीजिए। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं diploma in pharmacy course के बारे में, जो d pharma के नाम से भी काफ़ी पॉपुलर है। तो इस वीडियो में सबसे पहले हम बात करेंगे कि फार्मेसी क्या है। वैसे ज़्यादातर लोगों को पता है कि फार्मेसी क्या है, लेकिन ऐसे भी लोग होंगे जिनको नहीं पता है कि फार्मेसी क्या है। तो इस वीडियो में सबसे पहले जानेंगे कि फार्मेसी क्या है, जिसके लिए बहुत ही कम वक्त लूँगा। उसके बाद हम d pharma course के बारे में जानकारी देखेंगे, जिसमें हम जानेंगे कि d pharma course कितने साल का होता है, उसमें एडमिशन लेने के लिए क्या क्या योग्यता चाहिए, diploma in pharmacy course करने के लिए फ़ीस कितनी लगेगी, और बहुत ही इम्पोर्टेंट कि d pharma course complete करने के बाद जॉब्स के लिए क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ है, करियर के लिए क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ है और सैलरी कितनी मिलेगी। सारी जानकारी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दूंगा, तो कृपया इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि फार्मेसी क्या है। दोस्तों, फार्मेसी एक पूरा फील्ड है जो मेडिसिन से रिलेट करता है, जिसमें दवाइयाँ बनती है, दवाइयों पर रिसर्च होता है और दवाइयों पर जांच भी होती है। तो इन सबको मिला के एक पूरा फील्ड होता है जिसको फार्मेसी कहा जाता है। और फार्मेसी का काम होता है मेडिसिन की मदद से हमारी हेल्थ लेवल को इम्प्रूव करना और हमारी हेल्थ को बेनिफिट पहुंचाना। आप मेडिकल स्टोर पर जितनी भी दवाइयाँ देखते हैं वो फार्मा कंपनी में ही बनती है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि फार्मेसी क्या है। दोस्तों, ये काफ़ी ग्रोइंग फील्ड है। अगर आप अपना करियर फार्मेसी फील्ड में बनाना चाहते हैं तो 12th के बाद आपके पास मेनली दो कोर्सेज अवेलेबल हैं, जिसमें एक है d pharma और दूसरा है b pharma. D pharma यानी diploma in pharmacy और बी फार्मा यानी बैचलर ऑफ फार्मेसी। दोनों कोर्स काफ़ी पॉपुलर है, लेकिन इस वीडियो में हम सिर्फ और सिर्फ d pharma यानी diploma in pharmacy course के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं कि d pharma course करने के लिए क्या योग्यता चाहिए। तो यहाँ पर सैड न्यूज़ ये है कि d pharma course में सिर्फ और सिर्फ 12th science वाले स्टूडेंट्स ही एडमिशन ले सकते हैं। और गुड न्यूज़ ये है कि 12th science PCB और PCM दोनों स्ट्रीम वाले स्टूडेंट्स d pharma course कर सकते हैं। d pharma course में एडमिशन लेने के लिए 12th science में आपके मिनिमम 50% मार्क्स होने चाहिए। अगर बात करें ड्यूरेशन की तो ये 2 साल का कोर्स होता है, किसी किसी इंस्टीट्यूट में ये 3 साल का भी होता है। अगर फीस की बात करें तो d pharma course के लिए 10,000 रुपये से लेकर 1 लाख रुपये तक की फ़ीस रहती है। दोस्तों, ये एवरेज फीस है, क्योंकि फ़ीस डिपेंड करती है इंस्टीट्यूट और यूनिवर्सिटी पे। किसी इंस्टीट्यूट की फ़ीस ज़्यादा होती है तो किसी की कम होती है, लेकिन ऑन एन एवरेज 10,000 रुपये से लेकर 1 लाख रुपये के बीच में रहती है।
अगर बात करें एडमिशन प्रोसेस की, तो दोस्तों एडमिशन प्रोसेस यहाँ पर दो प्रकार से होता है। एक तो मेरिट बेस पर होता है और दूसरा आपको एंट्रेंस एग्जाम क्लियर करनी होती है। तो एडमिशन प्रोसेस भी डिपेंड करता है इंस्टीट्यूट पे। तो ये तो बात हो गई d pharma course के बारे में कि d pharma course क्या है। तो आइए जानते हैं कि अगर आप d pharma course complete करते हैं तो आपके पास जॉब के लिए क्या क्या अपॉर्चुनिटी है या फिर करियर के लिए क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ है। तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर गवर्नमेंट जॉब्स कम है, लेकिन उसके अलावा करियर के लिए ढेर सारी अपॉर्चुनिटी है। गवर्नमेंट जॉब्स कम है इसका मतलब ये नहीं कि गवर्नमेंट जॉब्स बहुत कम है, गवर्नमेंट में भी हर साल रिक्रूटमेंट निकलती रहती है। तो आइए जानते हैं कि d pharma कंप्लीट करने के बाद आप क्या क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहला ऑप्शन है कि अगर आप आगे और पढ़ाई करना चाहते हैं तो आप b pharma course कर सकते हैं। अगर आप d pharma course complete करने के बाद b pharma course करते हैं तो सीधा आपको सेकंड ईयर में एडमिशन मिलेगा। और अगर आप d pharma course करने के बाद b pharma course करते हैं तो उसका बेनिफिट आपको जॉब में भी मिलेगा। तो सबसे पहले तो आपके पास ये ऑप्शन है कि आगे आप बी फार्मा में पढ़ाई करें। अब d pharma course complete करने के बाद दूसरा ऑप्शन आपके पास ये है कि आप गवर्नमेंट जॉब्स के लिए प्रिपरेशन करें। जी हाँ दोस्तों, d pharma course complete करने के बाद आप गवर्नमेंट जॉब्स भी कर सकते हैं, जिसमें खास करके नेवी, आर्मी और रेलवे में जॉब्स निकलती रहती है। तो दोस्तों यहाँ पर थोड़ी सी कंपटीशन रहती है जिसके लिए आपको प्रिपरेशन करनी पड़ेगी, लेकिन यहाँ पर सैलरी अच्छी खासी मिल जाती है। आपको शुरुआत में 30 से 40 हज़ार की सैलरी मिल जाएगी। अब तीसरा ऑप्शन आपके पास ये है कि आप मार्केटिंग कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, फार्मेसी में भी मार्केटिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है। अगर आपके पास मार्केटिंग स्किल है, आपकी कम्युनिकेशन स्किल अच्छी है, तो आप फार्मेसी में मार्केटिंग कर सकते हैं, जिसमें आपको MR की पोस्ट मिलती है, जिसका फुल फॉर्म होता है मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव, जिसमें आपको किसी फार्मा कंपनी के साथ जुड़ना है और उनकी दवाइयों के बारे में डॉक्टर्स को बताना है और दवाइयों को सेल करवाना होता है। तो यहाँ पर भी आपको शुरुआत में 15,000 के करीब सैलरी मिल जाती है। चौथा जो करियर ऑप्शन है वो है प्रोडक्शन में, मतलब कि जो भी फार्मा कंपनी है जो दवाइयाँ बनाती है वहाँ पर आपको जॉब करनी है। तो यहाँ पर भी आपको शुरुआत में 11 से 12 हज़ार के करीब सैलरी मिल जाती है। दोस्तों ये मैं जो भी सैलरी बता रहा हूँ वो शुरुआती सैलरी है। वो जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ता है और स्किल बढ़ती है वैसे वैसे आपकी सैलरी भी बढ़ेगी। d pharma course complete करने के बाद पांचवा और सबसे बेस्ट करियर ऑप्शन है वो ये कि आप अपना खुद का मेडिकल शॉप भी शुरू कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, d pharma course complete करने के बाद आपको लाइसेंस मिल जाता है कि आप अपना खुद का मेडिकल स्टोर शुरू कर सकते हैं। यहाँ पर कमाई कितनी होती है वो मैं नहीं बताऊंगा, ये खुद का बिजनेस हो गया। दोस्तों ये बिजनेस होता है, इसमें अर्निंग काफ़ी सारे फैक्टर के ऊपर डिपेंड करती है। आप कौन से लोकेशन पे अपना मेडिकल स्टोर शुरू कर रहे हैं, आप कितना इन्वेस्टमेंट लगा रहे हैं और आप मार्केटिंग कैसे करते हैं, इस प्रकार से कई सारे फैक्टर पर यहाँ पर अर्निंग डिपेंड करती है।
तो d pharma course करने के बाद ये भी एक अच्छा करियर ऑप्शन है। दोस्तों, फार्मेसी एक बहुत ही बड़ी फील्ड है जो काफ़ी तेज़ी से ग्रो हो रही है। तो यहाँ पर आप अगर d pharma करते हैं या फिर बी फार्मा करते हैं, करियर के लिए अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी है। एक बात तो तय है कि आपको जॉब मिल जाएगी, आपको काम मिल जाएगा, आप बेरोज़गार नहीं रहेंगे। और आगे भी करियर के लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटी है। आप खुद की फार्मा कंपनी भी शुरू कर सकते हैं दोस्तों, लेकिन उसके लिए काफ़ी इन्वेस्टमेंट लगता है, काफ़ी मेहनत लगती है और काफ़ी वक्त लगता है, लेकिन आप कर सकते हैं। तो दोस्तों, बहुत ही अच्छा फील्ड है और बहुत ही अच्छा कोर्स है। अगर आप इंटरेस्टेड है तो आप d pharma course कर सकते हैं, करियर के लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने d pharmacy course के बारे में विस्तार से जानकारी दी। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आए और इस वीडियो को लेके या फिर करियर को लेके किसी भी प्रकार का क्वेश्चन है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या फिर मेरा जीमेल आईडी जिसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है, वहाँ से भी आप पूछ सकते हैं। मैं हो सके उतना जल्दी से जवाब देने की कोशिश करूँगा। क्योंकि दोस्तों बहुत सारे क्वेश्चन और बहुत सारे कमेंट्स आती रहती है, मैं सबका जवाब नहीं दे पाता हूँ। मैं कोशिश पूरी करता हूँ कि सबके सवालों के जवाब दूँ। अगर किसी को जवाब नहीं दे पाया हो तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। और हाँ, इस प्रकार से एजुकेशनल और करियर से रिलेटेड वीडियोस रेगुलर देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल career sanedo को सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारा वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। धन्यवाद।